जा जा के कहा मिन्नत फरियाद करोगे, लो हमने तुम्हें दिल दिया क्या याद करोगे। जा जा के कहा, जा जा के कहा मिन्नत फरियाद करोगे, लो हमने तुम्हें दिल दिया क्या याद करोगे। जा जा के कहा मिन्नत फरियाद करोगे, लो हमने तेरा दिल लिया क्या याद करोगे, क्या याद करोगे, क्या याद करोगे, क्या याद करोगे, क्या याद करोगे। जा जा के कहा मिन्नत फरियाद करोगे, लो हमने तुम्हें दिल दिया क्या याद करोगे। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. आप काफ़ी दिनों से सीडीपी का जो वीडियो है learner eyes by VRP के माध्यम से देख रहे हैं। लगभग मैंने सारा चैप्टर को इंक्लूड कर दिया है, आप जाकर इस चैनल पर देख सकते हैं। और सर्च करने का तरीका भी बता दूं कि सबसे पहले आप learner eyes by VRP search लिखिएगा और उसके बगल में डाल दीजिएगा सीडीपी, या आप डालिएगा वहां पे जिस चैप्टर को पढ़ना चाहते हैं। मान लीजिए कि आपको पियाजे का थ्योरी पढ़ना है तो लिख दिए, लिख दीजिएगा पियाजे थ्योरी, तो आपको वो आ जाएगा। यानी CTET में जितने भी सिलेबस सामने रखेगा चैप्टर वाइज निकालिएगा, चाहे वो इंक्लूसिव एजुकेशन हो, चाहे चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन हो, या आपका जो प्रोग्रेसिव एजुकेशन हो, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो, सारा का सारा वीडियो मैंने पूरा कर दिया। लेकिन आपसे मैं गुजारिश करता हूं कि आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, तभी मैं आपके लिए और बढ़िया क्वालिटेटिव वीडियो लेकर आता रहूंगा। लेकिन अभी मैं आपको कर रहा हूं कि आप वीडियो पूरा देखिएगा, स्किप करके कभी मत देखिएगा। जब आपको पूरा वीडियो देखने पर लगे कि यह वीडियो मेरे लिए कायम के लायक है, मेरे लिए सबसे अच्छा है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा, अन्यथा आप इस चैनल को छोड़ के कहीं और जा सकते हैं। तो बने रहिए और लगातार अभी से तैयार हो जाइए। इमोशन चैप्टर हम लोग लेकर आए हैं, Emotional Development की बात करेंगे, आज भावनात्मक विकास की बात करेंगे। आज हम इमोशन की बात करेंगे, संवेग की बात करेंगे। अब आप ही बताइए, ये जो आपका इमोशन होता है वो किसका पार्ट होता है, सो बताइए हम। ये जो संवेग होता है ये आपके किसका होता है? मेंटल का पावर होता है, मेंटली मेंटल एबिलिटी की या मेंटल डेवलपमेंट का होता है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट का होता है, आपके बौद्धिक का होता है, या आपके कॉग्निटिव डेवलपमेंट का पार्ट होता है। ये सब कहाँ की हिस्सा है? आपके संज्ञान का हिस्सा तो है। लेकिन ये जो भावनात्मक होते, जो भावना होती है, ये कहाँ रहती है? आपके अंदर की चीज है कि बाहर की चीज होती है? आपके अंदर दुख का भाव, सुख का भाव, घृणा का भाव, ये जो आते कहाँ आते? क्या आपके बाहर आते हैं कि आपके अंदर आते हैं? तो ये जो इमोशंस होते हैं, संवेग जिसको आप कहते हैं, इसे अगर हम दो भागों में तोड़ दें, ई प्लस मोशन, ई का मतलब इन करें अगर हम समझे, हम कोड के द्वारा समझा रहे हैं आपको, ई का मतलब इन समझे यानी अंदर, और मोशन का मतलब क्या होता है? गति होना। यानी आपके अंदर के जो भाव है उस भाव को गति देना कहां की ओर? बाहर की ओर। यही तो आपका क्या कहलाता है? संवेग कहलाता है। फिर से सुन लीजिएगा, यह दुनिया जो है किस पर टिका हुआ है? आपके इमोशन पर। अगर इस दुनिया में इमोशन ना हो तो क्या होगा? सभी जानवरों की तरह इधर उधर टहलना शुरू कर देंगे, किसी का कोई लक्ष्य ही नहीं होगा, किसी से किसी का लगाव ही नहीं होगा, ना दर्द होगा, ना प्रेम होगा, ना कुछ होगा। तो ये सारा किसकी वजह से? इमोशंस। और इमोशंस की वजह कौन है? इमोशंस का मेन वजह कौन होता है? आपके हार्मोनल चेंजेस होते हैं। और ये कैसे उत्पन्न होता है? आपके वातावरण से, आपके आनुवंशिकता से भी होते हैं। आप पता है कि आपके अंदर जन्मजात कुछ जो है इमोशंस होते हैं, नहीं? जैसे आपको भूख का एहसास होता है, क्या ये बाहर का चीज है? ये तो आपको जन्मजात है। आपके अंदर जब दर्द का फील होता है, ये कहां का चीज है? दर्द होने पर दर्द का महसूस होना, ये सब जो है एक जन्मजात प्रक्रिया है। लेकिन जेबी वाटसन कहते हैं संवेग के बारे में, जेबी वाटसन ने, जेबी वाटसन जो है उन्होंने संवेग को तीन भागों में बांटकर बताया था, जिसका है लव, फियर और एंगर। यानी प्रेम, लगाव, फियर डर या भय, और एंगर का मतलब होता है क्रोध। उन्होंने कहा कि यह जो होती है बच्चों में, जेबी वाटसन, कि ये तीनों संवेग है, ये हमारे अंदर की भाव हैं जो कहां आती है? बाहर आता है। तो बाहर कैसे आता है? जब अंदर के भाव को आपका इमोशन क्या करता है? गति देता है। जब गति देता है तो कहां जाता है? बाहर आ जाता है। आपको किसी भी प्रकार का दुख है, आप रो रहे हैं, तो रो कर आप क्या कर रहे हैं? अपने इमोशन को बाहर कर रहे हैं। भूख लगने पर चिल्लाना, भूख लगने पर रोना, भूख लगने पर जोर जोर से क्राइंग करना, ये सब क्या है आप? ये संवेग का गति देना है।
तो ध्यान रखिएगा, ये जो संवेग होता है, इमोशन होता है, इसका काफी महत्व होता है हमारे शिक्षा में भी, क्योंकि आपके इमोशन का प्रभाव आपके लर्निंग पर भी पड़ता है, आपके अधिगम पर भी पड़ता है। कैसे पड़ता है? मान लीजिए कि अगर आपके घर का वातावरण सही नहीं, आपके घर में अनेकों प्रकार के दुख है, आपके घर में कोई बीमार है, तो क्या होगा? आपके जो इमोशन होगा वह क्या करेगा? आपको परेशान करेगा। आप क्लास में तो आ जाएंगे लर्निंग करने के लिए, लेकिन आपका मन जो होगा कभी भी एकाग्र नहीं हो पाएगा। मान लीजिए कि आप कहीं से किसी क-, से आपका कह सकते हैं कि एक तर्क वितर्क हो गया, तर्क वितर्क निगेटिव सेंस में, पॉजिटिव वाला नहीं। अगर आपने किसी से लड़ के आए हैं, झगड़ा करके आए हैं, और तब अगर आप आइएगा सामने वाले के साथ कैसा बिहेव कीजिएगा? आप लर्निंग करने तो आए हैं, लेकिन आपका बिहेव कैसा रहेगा उस समय? बिल्कुल झगड़ालू प्रवृत्ति का हो जाएगा। आप अपने गुस्सा को बाहर निकालना चाहेंगे। तो आपके इमोशन का प्रभाव टीचिंग पर भी पड़ता है और प्लस लर्निंग पर भी पड़ता है, शिक्षण पर भी पड़ता है, अधिगम पर। जैसे अगर किसी शिक्षक के आसपास अगर दंगा उखड़ा हो और उसके घर में अगर लड़ाई झगड़ा हो गया हो, तो क्लास में क्या बच-, वो जो शिक्षक है क्या वह सही ढंग से पढ़ा पाएगा? बच्चे को पर झल्लाएगा, बच्चे पर क्रोधित होगा, बच्चे को, अ, घर के टेंशन को बच्चे पर उतार देगा। तो ये सारा जो है संवेग पर ही निर्भर करता है। तो संवेग हमें काफी हद तक प्रभावित करता है, इसीलिए हमें संवेग पर हमेशा नियंत्रण रखना चाहिए, नहीं। और जिस वातावरण में आप जा रहे हैं उस संवेग पर नियंत्रित करते हुए वहां पर उसके अनुकूल बनने का प्रयास करें। जैसा कि आपने देखा कि जेबी वाटसन कहते हैं कि जो बच्चे होते हैं, जो बालक होते हैं, उसमें जन्म के समय से ही तीन इमोशन होते हैं, यानी तीन इमोशन के साथ वो जन्म लेते हैं। जो अभी आपने देखा जेबी वाटसन क्या कहते हैं कि बच्चे के अंदर जन्म से ही तीन इमोशन होते हैं, लव, फियर और एंगर। यानी ये जो तीन इमोशन होते हैं, लव, फियर और एंगर, तो जेबी वाटसन एक और चीज बताते हैं कि यह जो एक ऐसे इमोशन होते हैं, एक ऐसे संवेग होते हैं जो अनलर्न्ड इमोशंस होते हैं। मतलब आपका जो लव, जिसे आप कहते हैं प्रेम या जिसे आप प्यार कहते हैं, फियर जिसे आप डर या भय कहते हैं, एंगर क्रोध या गुस्सा, ये जो होता है अनलर्न्ड इमोशंस होते हैं, ये जन्म के साथ ही बच्चे में पाया जाता है और यह एक ऐसा संवेग है जिसे सीखा नहीं जाता है, यानी यह कैसी प्रक्रिया है? जन्मजात प्रक्रिया है। तो अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि वैसे इमोशन संवेग का नाम बताइए जिसे सीखा नहीं जाता है, तो आप देंगे लव, फियर और एंगर। किसके अनुसार? जेबी वाटसन के अनुसार। ध्यान दीजिएगा, अरस्तु जो मनोवैज्ञानिक है, साइकोलॉजिस्ट है, उन्होंने और मैकडूगल दोनों ने बताया कि हमारे अंदर जो कुल संवेग होते हैं वह कितने टाइप्स के होते हैं? 14 टाइप्स के होते हैं, 14 काइंड्स होते हैं इसके। 14 प्रकार के इमोशंस हमारे अंदर पाई जाती है। लेकिन 1972 में पॉल एकमन जो था उन्होंने संवेग के टोटल 6 टाइप्स बताए। कौन-कौन था? फियर, जिसे डर या भय आप कहते हैं, डिस्गस्ट घृणा, एंगर यानी क्रोध, सरप्राइज आश्चर्य, हैप्पीनेस खुशी, सैडनेस दुख या उदास। अब यहां से सवाल उठता है कि क्या यह जो आपका 6 प्रकार का या 6 टाइप्स जो है वो जो आपके अंदर इमोशन है, क्या इसमें व्यापकता पाई जाती है, क्या यूनिवर्सलिटी पाई जाती है? तो बिल्कुल पाई जाती है। यह जो होती है व्यापकता, यानी हर व्यक्ति में इस तरीके का गुण जन्मजात ही पाई जाती है, तो ध्यान रखिएगा इसको। आइए भारतीय विद्वानों के अनुसार कुछ इमोशंस के बारे में जानते हैं, संवेग के बारे में। ध्यान दीजिए, मान लीजिए कि आपकी उम्र 20 प्लस है, तो कहते हैं कि अगर बराबरी वालों के बीच जो होता है, अगर प्यार है, प्रेम है, लगाव है या दोस्ती का भाव है, तो आपके अंदर किस प्रकार की संवेग जगेंगे? तो वो जगेंगे पॉजिटिव, सकारात्मक होगा नहीं। लेकिन अगर आपको किसी से उसी से ईर्ष्या या घृणा है तो आपके अंदर किस प्रकार के संवेग जग जाएंगे? नकारात्मक, निगेटिव। जैसे अगर कोई लड़की है या लड़का है, अगर टेनिस खेल रहा है या खेल रही है और आपसे अगर वह अच्छा खेल रहा है, तो अगर आपके अंदर उसके प्रति जलन उत्पन्न हो गया, ईर्ष्या उत्पन्न हो गया, तो वो हो जाएगा नकारात्मक संवेग। लेकिन आ, वह अच्छा खेल रहा है और आप उसके साथ और सीखना चाह रहे हैं और उसके साथ अच्छा बनने की कोशिश कर रहे हैं, आप उसे लगाव दिखा रहे हैं, तो वह आपका कैसा हो जाएगा संवेग, सकारात्मक या नकारात्मक। अब संवेग दो प्रकार की होती है, या तो नेचुरल होती है, प्राकृतिक जो जन्मजात होती है, और दूसरा होता है डेवलप्ड, जो कि वातावरण के अनुसार वह क्या करता है, विकसित होता है। तो आप ही बताइए कि भय और क्रोध जो होता है, जो डर आपके अंदर है, जो आपके अंदर गुस्सा है, क्या यह डेवलप की जाती है? ये तो आपको नेचुरल रूप से मिला हुआ है। लेकिन ईर्ष्या, किसी से जलन करना, किसी से नफरत करना, क्या यह हमारी जन्मजात है? क्या गॉड ने आपको किसी से नफरत करने के लिए भेजा है? क्या आपको जलन करने के लिए भेजा है? तो ये जो होती है डेवलप होती है, लेकिन कब डेवलप होती है? यह डेवलप तभी होती है जब आपसे कोई ऊपर जाता है, आपसे किसी भी मामले में आगे बढ़ता है, तो आपके अंदर क्या डेवलप हो जाती है? एक ईर्ष्या डेवलप हो जाती है, एक जलन या घृणा उत्पन्न हो जाती है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं कि जो सरप्राइज होता है, सरप्राइज बोले तो आश्चर्य जो होता है, यह कैसा संवेग होगा? या आपका डेवलप्ड होगा आश्चर्य की नेचुरल होगा? जैसे आपने बहुत ही खूबसूरत व्यक्ति को देखा और आपके अंदर एक अचानक से एक आश्चर्य आके ऐसा भी होता है क्या? तो ये क्या, ये डेवलप होती है क्या, ये अपने आप होती है? ये तो अपने आप होती है, नेचुरल होती है। जैसे अगर आज तक आपने मान लीजिए कि जल में लोगों को तैरते हुए देखा अपने हाथों से, और कोई व्यक्ति पूरी तरह से लेटा रहे और तब वह तैरना तैरे और काफी तेजी में और हाथ पैर भी ना चलाए, तो क्या होगा? एक ऐसी चीज जिसे होने की हम आशा नहीं करते, अगर वो ऐसा होता है वही तो आश्चर्य है। और ये आश्चर्य आपको लाना नहीं पड़ता, ये क्या होता है, खुद ही आपके अंदर से एक्सप्रेस हो जाता है। तो ये नेचुरल है, लेकिन ईर्ष्या नेचुरल नहीं है, घृणा आपकी नेचुरल नहीं है। तो आइए देखिए, कुछ अवस्थाएं ऐसी होती है जिसमें विभिन्न प्रकार के, अ, जो गुण होते हैं वह डेवलप हो जाते हैं। सबसे पहले बच्चा जब शैशवा अवस्था में होता है, शैशवावस्था, तो बच्चे में स्वप्रेम की भावना जागृत हो जाती है। यानी बच्चा खुद से ही लगाव रखते हैं, खुद से ही प्रेम करते हैं, उसे समाज से कोई लेना देना नहीं होता है। यानी सामाजिकता का भाव शैशवावस्था में बच्चे के अंदर नहीं आती। लेकिन जब बच्चा बाल्यावस्था में प्रवेश करता है तो इसमें नैतिकता की भावना आ जाती है, नैतिकता का संवेग जो होता है वह आ जाता है। नैतिकता का मतलब है क्या गलत है क्या सही है, उसके बात को वह प्राथमिकता देना प्रारंभ कर देता है। और इतना ही नहीं, और क्या होता है, कि एक और चीज देखिएगा, इस शैशवावस्था में स्वप्रेम की भावना जागृत होती है, बाल्यावस्था में नैतिकता की, और चूंकि बाल्यावस्था में बच्चा जो होता है वह समाज में जाना प्रारंभ करता है, यानी आसपास जाना प्रारंभ कर देता है, घर से निकलना प्रारंभ करता है, तो उसमें सामाजिकता की भी भावना जो होती है वह डेवलप हो जाती है, इम्प्रूव होती है। लेकिन किशोरावस्था जो होता है एक ऐसी अवस्था होता है जब बच्चे के अंदर एक कह सकते हैं कि शारीरिक जो एक विकास होता है वह पूर्णता की ओर बढ़ता है, और इसमें चूंकि बच्चे का बौद्धिक विकास भी हो जाता है, तो इसमें क्या होता है, बच्चे के अंदर वीर पूजा की भावना जागृत होती है। यानी वीर पूजा का मतलब होता है कि बच्चे जो होते हैं वह महान व्यक्तियों का गुणगान करने लगता है, उसके बारे में सोचने लगता है, यानी हीरो वर्शिप हो जाती है इसमें। और किशोरावस्था में चूंकि शारीरिक विकास पूरी तरह से होने ही वाली रहती है, इसीलिए जो काम भावना होती है वह भी उसमें जागृत हो जाती है। तो यह है आपकी अवस्था के अनुसार एक इमोशन का इम्प्रूव होना या डेवलप होना। चलिए आगे देखते हैं कि बच्चे जो होते हैं उसके जब शुरुआती अवस्थाएं होती है तो उसमें सबसे ज़्यादा कौन से भाव होते हैं। तो किसी भी बच्चे में जो शुरुआती दौर होता है, यानी शैशवावस्था की आप बात कर रहे हैं, तो शुरुआत में सबसे ज़्यादा बच्चे में जो होती है स्व प्रेम की भावना सबसे ज़्यादा होती है। यानी बच्चा सेल्फ लव करता है, यानी खुद से ही प्रेम करता है, खुद को ही महत्व देता है, अपने सामने दूसरे का कोई महत्व नहीं रखता है। यानी शुरुआत में बच्चे खुद से ही लगाव करता है, खुद से ही प्रेम करता है। लेकिन हमें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि आपके जो आसपास लोग हैं, जो आपके समाज के लोग हैं, उनसे भी हमें लगाव रखना चाहिए, क्योंकि समाज में हम लोग रहते हैं तो समाज के मापदंडों का भी पालन करना और उनसे मिलजुल कर रहना भी जरूरी होता है। लेकिन शुरुआती जब होता है बच्चे का शैशवावस्था, तो उस समय में वह केवल खुद से ही लगाव रखते हैं, उसे दूसरे से कोई लेना देना नहीं होते। लेकिन बच्चा जब करीब करीब दो वर्ष का हो जाता है तो सभी संवेगों का विकास हो जाता है, यानी सभी संवेग, जितने भी संवेग होते हैं वह सारे संवेग उसके अंदर आ जाते हैं। कब? जब बच्चा जो है करीब करीब कितने वर्ष का होता है, दो वर्ष का हो जाता है। यानी हम कह सकते हैं कि एक बच्चे के अंदर जो बेसिक इमोशंस होते हैं या सभी जो मूल संवेग होते हैं, वो सारा संवेग किस अवस्था तक आ जाते हैं, तो वह आ जाते हैं करीब करीब दो वर्ष की उम्र तक आ जाते हैं। तो आइए एक और पॉइंट देखते हैं और इस वीडियो को समाप्त करते हैं। ध्यान दीजिएगा, जो आपका इमोशंस होते हैं, आपके अंदर जो इमोशन है, जो संवेग है, वह कैसे होते हैं? तो ये इंडिविजुअल यानी व्यक्तिगत होते हैं, व्यक्तिगत। उसके बाद एक और चीज होते हैं, यूनिवर्सलिटी को बताते हैं, व्यापकता को दिखाते हैं। न केवल यह मानवों में होता है, बल्कि यह जो होता है पशु पक्षी में भी पाए जाते हैं। जैसे अगर आप किसी पशु को पाले, मान लीजिए कुत्ता पाले हुए हैं आप, तो जो जो उसको खाना देता है, जो उसके साथ प्रेम भाव दिखाता है, उसको देखकर वह उछलना कूदना प्रारंभ करता है, लेकिन भौंकता नहीं है। लेकिन जब वो देखता है अनजान व्यक्ति को, जिससे उसे लगाव नहीं है, जिसे उसे कोई लेना देना नहीं है, उस व्यक्ति को देखकर वह भौंकना प्रारंभ कर देता है। इसका मतलब क्या है कि उसके अंदर भी एक संवेग होती है। पशु पक्षी जितने भी जीव जंतु है, उन सब के पास भी इमोशन होता है और हमारे जीवन में इमोशन का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। तभी तो लोग एक दूसरे को इमोशन यानी भावना में लाकर और उसे बड़े से बड़े काम करवा लेते हैं, और जब काम निकल जाती है तो उसको फिर वो उसे ठुकरा देते हैं। तो ये इमोशन का ही तो खेल, वो समझते हैं कि सामने वाला जो है से आखिर उसकी क्या नीड है, क्या जरूरत है, वह किस चीज के लिए तड़प रहा है, और उसी इमोशन का आप भाव बढ़ाते हैं और उससे आप सारा काम करवा भी लेते हैं। तो इमोशन यह आपके शिक्षा में टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस होता है इसमें अहम भूमिका निभाता है। अगर किसी शिक्षक की संवेग जो है वह किसी चीज के कारण परेशान है तो वह सारा का सारा अधिगम प्रक्रिया जो है, शिक्षण प्रक्रिया जो है वह क्या हो जाएगा, प्रभावित हो जाएगा, और जो रियल में वह देना चाहता है वह नहीं दे पाएगा। नहीं, वह झल्लाएगा, वो डांटेगा, वो बहुत सारे आ, कह सकते हैं कि वैसा बिहेव कर सकता है जो कि एक शिक्षा शिक्षक के लिए मर्यादित नहीं है। तो ये इमोशन, तो हमें सबसे पहले तो इमोशन पर नियंत्रण रखना चाहिए। तो आज हम लोग यहीं पे इस वीडियो को समाप्त करते हैं और फिर मिलते हैं अगले एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। हाँ, अगर आपको यह वीडियो अच्छा ही नहीं सबसे अच्छा अगर लगा है और नए व्यूअर्स हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पहुंचे। और लाइक शेयर कमेंट करें। किसी भी तरह की शिकायत या किसी भी प्रकार की अगर कमियां दिख रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएं। आपके सुझाव का मैं तहे दिल से स्वीकार करता हूं। Thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत।